नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। शुक्रवार का दिन विशेष रूप से धन की अधिशासी देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। यह दिन माँ लक्ष्मी की असीम कृपा पाने के लिए सबसे उचित माना जाता है। शास्त्रों में माँ लक्ष्मी को सुख, समृद्धि और भौतिक ऐश्वर्य प्रदान करने वाली देवी बताया गया। लिहाजा अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए, अपने बिजनेस में लाभ सुनिश्चित करने के लिए, नौकरी में उन्नति पाने के लिए, जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकालने के लिए और करोड़ों के कर्जों से मुक्ति पाने के लिए माता लक्ष्मी शुक्रवार के दिन ये माता लक्ष्मी के उपाय कर लेने चाहिए। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी के उपाय करने से आपके जीवन में उन्नति पर उन्नति मिलती जाएगी, आप सफलता की सीढ़ियां चढ़ते जाएंगे, आर्थिक तंगी दूर होगी और माता लक्ष्मी धन के भंडार भर देती है। अगर आप अपने जीवन में सुख बनाए रखना चाहते हो तो इसके लिए शुक्रवार के दिन बाजार से माँ लक्ष्मी कमल के फूल पर बैठी हुई एक तस्वीर लाएं और अपने मंदिर में स्थापित करें। इसके बाद देवी माँ को सबसे पहले लाल फूल पुष्प अर्पित करें, फिर धूप दीप आदि से उनकी पूजा करें। शुक्रवार के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में सुख बना रहेगा। अगर आप अपने सौभाग्य में बढ़ोतरी करना चाहते हो तो इसके लिए शुक्रवार के दिन एक रुपये का सिक्का लें और अपने मंदिर में माँ लक्ष्मी के आगे रख दें। अब सबसे पहले माँ लक्ष्मी की उचित प्रकार से पूजा अर्चना करें। पूजा अर्चना करने के बाद उस सिक्के को पूरे दिन मंदिर में रखा रहने दें। फिर अगले दिन सुबह सुबह नित्य क्रम से निवृत्त होकर उस सिक्के को अपने पर्स में रख लें। इस उपाय से आपका पर्स कभी भी खाली नहीं होगा और किस्मत और सौभाग्य का हमेशा साथ मिलता रहेगा। अगर आप अपनी धन संपत्ति में बढ़ोतरी करना चाहते हो तो इसके लिए शुक्रवार के दिन एक छोटा सा मिट्टी का कलश लें और उसमें चावल भर दें। चावल के ऊपर एक रुपये का सिक्का और एक हल्दी की गांठ रख दें। फिर उस पर ढक्कन लगाकर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद लेकर उसे किसी मंदिर में पुजारी को दान कर दें। शुक्रवार के दिन ऐसा करने से आपकी धन संपदा में खूब बढ़ोतरी होगी। यदि आप पूरी तरह से कर्ज से मुक्त होना चाहते हो, अचानक धन प्राप्ति करके अपने जीवन में सफलता के झंडे गाड़ना चाहते हो तो शुक्रवार के दिन छह सफेद रंग की कौड़ी लेकर उसमें दो दो चावल के दाने कौड़ी के खोल में फंसा दें। इसके बाद एक एक लौंग भी, एक एक लौंग लेकर इन सभी छह कौड़ियों में फंसा दें, खोल है उस खोल में फंसा दें। फिर इन कौड़ियों को माता लक्ष्मी की फोटो के आगे रखकर एक आसन लगाकर माता लक्ष्मी की फोटो के आगे रखें अपने घर के मंदिर के आगे। इसके बाद वहीं पर बैठकर ओम धनाय नमो नमः, ओम धनाय नमो नमः इस मंत्र का 108 बार क्रिस्टल की माला से जाप करें।
मंत्र पूर्ण होने के बाद एक चम्मच कुमकुम इन कौड़ियों पर डाल दें। फिर इन सभी छह कौड़ियों को एक लाल वस्त्र में बांधकर पोटली बना लें। फिर इस पोटली को अपने धन स्थान में रख दें, तिजोरी में रख दें, या इसे अपने व्यापार स्थल के गले में भी रख सकते हो। इसे व्यापार में अपार सफलता मिलती है। इस प्रयोग से माता लक्ष्मी छप्पर फाड़ के धन देती है, धन प्रदान करती है, जन्मों जन्मों की गरीबी कंगाली कर से मुक्त कर देती है। ध्यान रखना, ये प्रयोग शुक्रवार के दिन सुबह सुबह नित्य क्रम से निवृत्त होकर ही करना है। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।